हेलो एवरीवन, जय हिंद। आज वैसे 2 अगस्त है, लेकिन कल ना मैं ट्रेवलिंग पर थी, जिसके कारण आप लोगों की ना कल की क्लास नहीं हो पाई थी, इसलिए आज की इस वीडियो में हम 1 और 2 अगस्त दोनों के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को है जो ये कवर करने वाले हैं। तो पीडीएफ के लिए आप मुझे Telegram पर फॉलो कर सकते हैं। Telegram में मेरी आईडी है kalyanimam पीडीएफ, जहां मुझे 10,000 से ज्यादा स्टूडेंट फॉलो कर रहे हैं। आप भी फॉलो कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ मैं डेली आप लोगों को क्विज भी सॉल्व करवाती हूँ। हमारी लास्ट क्लास हुई थी थर्टी फर्स्ट ऑफ जुलाई को, जहां हमने डिस्कस किया था कि न्यूजीलैंड में अभी हाल ही में तंबाकू निरोधी बिल ये पेश कर दिया गया है। इंडियन नेवी में अपना पहला स्वदेश निर्मित वाहन पोत मिला है, इसका नाम है आईएनएस विक्रांत। हाल ही में आयोजित वर्ल्ड एथलेटिक्स चैंपियनशिप में भारत 33वें स्थान पर रहा है पदक तालिका में। अभी हाल ही में यूक्रेन के राष्ट्रपति व्लादिमीर जेलेंस्की, इन्हें विंस्टन चर्चिल अवार्ड से सम्मानित किया गया है। फार्मूला वन रेसर हैं जो कि सेबेस्टियन वेटल, इन्होंने संन्यास ले लिया है। हरेली फेस्टिवल फसलों का त्योहार है, छत्तीसगढ़ में मनाया गया। अभी हाल ही में फैमिली डॉक्टर प्रोजेक्ट लॉन्च किया है आंध्र प्रदेश ने। जो करुणा जैन है, इन्होंने क्रिकेट के सभी फॉर्मेट से संन्यास ले लिया है। अभी एचडीएफसी अपनी मूल कंपनी के साथ विलय में आ गया है। और महाराष्ट्र का जो तडोबा टाइगर रिजर्व है, इसने इंटरनेशनल टाइगर डे की मेजबानी की, जिसके कारण ये चर्चे में था। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, बांग्लादेश में भारत के अगले उच्चायुक्त के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? अब उच्चायुक्त क्या होते हैं मैं काफी बार बता चुकी हूँ। देखिए, जो कॉमनवेल्थ कंट्रीज होती है, यहाँ उच्चायुक्त यानी कि हाई कमीशन की नियुक्ति की जाती है। ऐसे देश जो कि कभी ना कभी ब्रिटिश शासन के अधीन रहते हैं हुए थे, मतलब नॉन कॉमनवेल्थ कंट्रीज में नियुक्ति की जाती है राजदूत की, है ना। तो वैसे आप कहेंगे तो भारत के अगले उच्चायुक्त जो इनकी नियुक्ति बांग्लादेश में की गई है, ये भी हाल ही में प्रणय कुमार वर्मा बन गए, जो कि उन्नीस सौ चौरानवे बैच के आईएफएस ऑफिसर हैं, ठीक है। और इन्होंने स्थान लिया है विक्रम दोराई स्वामी का। यदि मैं बात करूं बांग्लादेश की, तो इंडिया के नक्शे में कुछ यहाँ है बांग्लादेश, जिसकी कैपिटल हो जाएगी ढाका, करेंसी हो जाएगी टका, प्राइम मिनिस्टर हो जाएंगी शेख हसीना। संप्रति एक्सरसाइज है जो कि भारत और बांग्लादेश के बीच होने वाली एक्सरसाइज है। इसके अलावा कुछ यही पास यदि आप रिलेट कर सको, कुछ दिन पहले की न्यूज थी, एक पोर्ट है यहाँ चत्तोग्राम पोर्ट। इस पोर्ट यानी कि इस बंदरगाह के इस्तेमाल को लेकर के बांग्लादेश ने भारत को मंजूरी दे दी है, जिसके कारण चर्चे में आया है। बीते छह महीने को भीतर ही मैंने ये न्यूज पढ़ाई थी कि हिल्सा मछली ये बांग्लादेश प्रोवाइड कराएगा भारत को। भारत की जो गंगा नदी है यहाँ पद्मा के नाम से जानी जाती है, इसी पद्मा नदी पर बांग्लादेश ने अपना सबसे लंबा पुल ये निर्मित कर लिया है। नवीन श्रीवास्तव की यदि मैं बात करूं तो देखो, पहले तो नेपाल में भारत के राजदूत ये विनय मोहन क्वात्रा थे, लेकिन विनय मोहन क्वात्रा की नियुक्ति हमारे विदेश सचिव के रूप में कर दी गई। तो नेपाल का नेपाल में भारत के राजदूत का पद खाली था, जिसके बाद से नेपाल में भारत के राजदूत जो है नवीन श्रीवास्तव बनाए गए हैं, जबकि रुचिरा कंबोज ये पहले भूटान में भारत की राजदूत थी, लेकिन अब ये यूनाइटेड नेशन में भारत की स्थायी प्रतिनिधि बन गई हैं। तो ये एडिशनल फैक्ट आप लोगों को याद रखना है। अगला प्रश्न है, देखो स्टार्टिंग के जो चार क्वेश्चन है ना, ये अपॉइंटमेंट से ही रिलेटेड है। आईसीएआर यानी कि Indian Council of Agriculture Research, इसके नए महानिदेशक कौन बने हैं? हाल ही में जो हिमांशु पाठक है ये बन गए हैं आईसीआर के महानिदेशक। इन्होंने त्रिलोचन महापात्रा का स्थान लिया है। आईसीआर की स्थापना 1929 में हुई, हेडक्वार्टर नई दिल्ली में हो जाएगा। राजीव कुमार ये हमारे इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया है प्रेजेंट टाइम में। S S Mundra Bombay stock exchange के अध्यक्ष और Madhabi Buch security and exchange board of India इसके अध्यक्ष बनी हैं। जैसे कि मैंने कहा स्टार्टिंग के चार क्वेश्चन अपॉइंटमेंट वाले हैं, तो चार से चार ऑप्शन भी आप रिलेट करोगे तो सोलह क्वेश्चन यानी कि सोलह अपॉइंटमेंट यहाँ से आपके कवर हो जाएंगे। पीआईबी के नए प्रधान महानिदेशक कौन बने हैं? अभी हाल ही में जो सत्येंद्र प्रकाश है इनकी नियुक्ति प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो यानी कि पीआईबी के महानिदेशक के रूप में की गई है। जयदीप भटनागर का इन्होंने स्थान लिया है। अपॉइंटमेंट वाली वीडियो में मैंने प्रोवाइड कराई थी, इसमें पीआईबी के महानिदेशक जयदीप भटनागर बताया मैंने, अब चेंज हो गए, ठीक है। इसकी स्थापना उन्नीस सौ उन्नीस में हुई, नई दिल्ली में हेडक्वार्टर हो जाएगा। अभी सरकार दोबारा से पीटीआई यानी कि प्रेस ट्रस्ट ऑफ इंडिया के अध्यक्ष बने हैं। सुमन बेरी नीति आयोग के उपाध्यक्ष, अध्यक्ष तो प्राइम मिनिस्टर होते हैं, नीति आयोग के सीईओ आप रिलेट कर लेना, ये परमेश्वर अय्यर है, जिन्होंने अमिताभ कांत याद रखा है वो चेंज कर ले, अब परमेश्वर अय्यर सीईओ हो जाएंगे। Nitin Gupta central board of direct tax के अध्यक्ष अभी हाल ही में बने, पहले सोनाली संगीता सिंह थी। अगला प्रश्न, दिल्ली पुलिस आयुक्त के नए आयुक्त कौन बने हैं? तो अभी हाल ही में जो संजय अरोड़ा है, जो कि आईटीबीपी के भी प्रमुख के रूप में कार्य कर चुके हैं, इन्हें भी हाल ही में गृह मंत्रालय के क्षेत्राधिकार में आने वाला जो दिल्ली पुलिस आयुक्त है इस, इसके प्रमुख के रूप में इनकी नियुक्ति की गई है। कुलदीप सिंह की यदि मैं बात करूं, सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स, जिसने अभी हाल ही में अपना चौरासीवां स्थापना दिवस मनाया है सत्ताईस जुलाई को, तो इसके जो महानिदेशक हैं कुलदीप सिंह हो जाएंगे। Pankaj Kumar BSF border security force के महानिदेशक हैं। एम गणपति की यदि मैं बात करूं तो ये नेशनल सिक्योरिटी गार्ड के महानिदेशक हो जाएंगे। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अभी जो कॉमनवेल्थ गेम्स चल रहे हैं, बाईसवें क्रम के कॉमनवेल्थ गेम्स हैं, बर्मिंघम इंग्लैंड में इसका आयोजन हो रहा है और इसमें जो पहला गोल्ड दिलाया है भारत को, किसने दिला दिया है? मीराबाई चानू ने। वेट लिफ्टिंग से ये रिलेटेड हो जाएंगे, यानी कि भारत तोलन से ये रिलेटेड हो जाएंगी। और पहला गोल्ड इन्होंने भारत को दिलाया है उनचास फोर्टी नाइन किलोग्राम वर्ग की कैटेगरी में टोटल इन्होंने एक सौ तेरह किलोग्राम वजन उठा करके दूसरी बार कॉमनवेल्थ में गोल्ड जीता है। दो हज़ार अठारह में भी इन्होंने गोल्ड जीता था, जो ऑस्ट्रेलिया के गोल्ड कोस्ट में आयोजित हुआ था। बर्मिंघम इंग्लैंड में आयोजन हो रहा है, बाईसवां एडिशन है। इसका मस्कट है पेरी the bull और इसका जो आदर्श वाक्य है ये गेम्स फॉर एवरीवन है, ठीक है।
<clears throat> मीराबाई चानू के बारे में यदि मैं डिस्कशन करूँ ना, तो अभी हाल ही में टोक्यो ओलंपिक जो संपन्न हुआ, आपको मालूम है भारत ने टोटल सात मेडल जीते थे, जिसमें कि एक गोल्ड था और इसमें जो सिल्वर दिलाया था ना भारत को, मतलब वेट लिफ्टिंग में सिल्वर मीराबाई चानू ने ही दिलाया था। एडिडास के द्वारा इन्हें स्टे इन प्ले abhiyan का ब्रांड एम्बेसडर ये चुना गया था, ठीक है। और फिर इसमें अन्य भी मेडल, भारत ने भी तो टोटल तीन मेडल जीत ली है ना, कंटिन्यू ये जो मेडल की सीरीज है ये चल ही रही है। जब पूरा ये कॉमनवेल्थ खत्म हो जाएगा तब मैं आप लोगों को बता दूंगी, ठीक है। अभी तक तो भारत छह मेडल जीते हैं, तीन गोल्ड जीते हैं, दो सिल्वर, एक ब्रॉन्ज जीते हैं। मीराबाई चानू गोल्ड है, जेरेमी लाल लिंगुआ इन्होंने भी गोल्ड जीता है। और फिर मतलब 300 किलोग्राम के 140 किलोग्राम के स्नैच में और क्लीन एंड जर्क 160 किलोग्राम के क्लीन एंड जर्क में इन्होंने गोल्ड दिलाया है भारत को 67 किलोग्राम की कैटेगरी में वेट लिफ्टिंग में, है ना। और मीराबाई चानू इन्होंने 49 किलोग्राम की कैटेगरी में। जो अचिंता शुली है <clears throat> तीसरा गोल्ड भारत को अचिंता शुली ने दिलाया है तिहत्तर सेवेंटी थ्री किलोग्राम का <clears throat> वजन उठा करके वेट लिफ्टिंग में। जो संकेत सरगर हैं इन्होंने सिल्वर मेडल दिलाया है और बिंदा रानी ने सिल्वर मेडल दिलाया है। पीवी सिंधु, अभी इनसे रिलेटेड कोई न्यूज आएगी तो बताऊंगी, इन्होंने ब्रॉन्ज मेडल दिलाया था अभी टोक्यो ओलंपिक में। <clears throat> बीडब्ल्यूएफ में शामिल हुई है बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन पैनल में। नीरज चोपड़ा इसमें पार्टिसिपेट नहीं कर रहे हैं, लेकिन टोक्यो ओलंपिक में इन्होंने भारत को गोल्ड दिलाया था, ठीक है। बायजूस के भी ब्रांड एम्बेसडर हैं। अगला प्रश्न, महिलाओं को उनके संवैधानिक अधिकार के बारे में जागरूक करने के लिए मुख्यमंत्री महतारी न्याय रथ यात्रा की योजना किसने, मतलब यात्रा शुरुआत किसने की है? अभी हाल ही में छत्तीसगढ़ के द्वारा महिलाओं राष्ट्रीय सॉरी राज्य महिला आयोग की पहल पर राज्य की महिलाओं को उनके संवैधानिक अधिकारों और कानूनों के बारे में जानकारी देने के लिए ये जो रथ यात्रा है मुख्यमंत्री महतारी न्याय रथ यात्रा, इसकी शुरुआत की गई है। इसके पहले भी छत्तीसगढ़ और कई स्कीमें ले के आ चुका है, जैसे कि महतारी, महतारी मतलब वहां माँ को ही कहा जाता है, महतारी दुलार योजना, एक मितान योजना चर्चे में थी, मितान यानी कि मित्र, और गोधन न्याय योजना ये भी छत्तीसगढ़ का है। छत्तीसगढ़ की राजधानी रायपुर हो जाएगी, मुख्यमंत्री यहाँ के भूपेश बघेल हो जाएंगे, अनुसुईया उइके यहाँ की राज्यपाल हो जाएंगी, ठीक है। और इंदिरा कांगेर, इसके अलावा Achanakmar wildlife sanctuary, Guru Ghasidas national park यहीं हो जाएगा। हाल ही के दिनों में यहाँ हरेली फेस्टिवल मनाया गया है। जो आप महानदी पढ़ते हो, जो कि ओडिशा में सबसे लंबा नदी बांध हीराकुंड बांध बनाती है, तो ये जो महानदी है इसी छत्तीसगढ़ के पास जो रायपुर है, रायपुर के पास सिहावा पहाड़ी से निकलती है। खैर, इस प्रश्न में हम अन्य योजनाओं के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। मेघे योजना, जिसे यूनाइटेड नेशन के द्वारा एक पहचान मिली है, ये मेघालय से रिलेटेड है। ओडिशा की यदि मैं बात करूँ तो ओडिशा का जो मो बस सेवा है चर्चे में था। आंध्र प्रदेश की यदि मैं बात करूँ तो आंध्र प्रदेश से जो ये प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना में शामिल होने जा रहा है। एशिया कप 2022 का आयोजन कहाँ किया जाएगा? तो देखो पहले कहाँ होना था, श्रीलंका में, लेकिन श्रीलंका के माहौल आप लोगों को मालूम ही है। तो इसी बीच जो एसीसी है, एशियाई क्रिकेट परिषद, इसने कह दिया है कि अब श्रीलंका में ना होकर के यूएई में एशिया कप 2022 का आयोजन होगा। इसका ये पंद्रहवां संस्करण होगा। उन्नीस सौ तिरासी में एसीसी की मतलब स्थापना हुई थी और इसका जो पहला एडिशन है एशिया कप का उन्नीस सौ चौरासी में यूएई में आयोजित किया गया था। इसकी सबसे सफल टीम भारत है, सात मेडल इसने अपने नाम किए हैं। यूएई की capital Abu Dhabi, currency UAE dirham. Sheikh Mohammed Al Nahyan अभी हाल ही में यहाँ के नए राष्ट्रपति बने हैं। भारत के बाहर पहला आईआईटी ये इसी यूएई में स्थापित किया जाएगा और इसके अलावा साढ़े चार दिन का वर्किंग वीक देने वाला पहला देश यही है। आईसीसी मेंस वर्ल्ड कप 2023 इसका मेजबान होगा भारत अगले साल। फीफा मेंस वर्ल्ड कप 2022 होस्ट कर रहा है कतर। समर ओलंपिक 2022, माफ कीजिएगा, समर ओलंपिक अब जो होगा नेक्स्ट 2024 में होगा, 20 के बाद 24, चार साल का गैप रहता है, तो फ्रांस की राजधानी पेरिस में होगा, जबकि जो नेक्स्ट विंटर होगा ये इटली के मिलन में होगा। अगला प्रश्न है, ई टैक्सी सरकारी, इसे नोट करिए, सरकारी ई टैक्सी सर्विस की शुरुआत करने वाला जो पहला राज्य बन गया है ये बन गया है केरल। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसका मेन पर्पस है कि केरल में प्रचलित जो सस्ती दरों पर जनता के लिए सुरक्षित और टेंशन फ्री यात्रा सुनिश्चित है जो कि की जा सके। केरल की राजधानी तिरुअनंतपुरम हो जाएगी। पिनरई विजयन मुख्यमंत्री, आरिफ मोहम्मद खान राज्यपाल हो जाएंगे, ठीक है। और मयूर गुड़ यहाँ का जिसे जीआई टैग मिला है। साइलेंट वैली यानी कि शांत घाटी ये केरल में हो जाएगी। यहाँ का सिल्वर लाइन प्रोजेक्ट चर्चे में था। और केरल में वन स्कूल वन आईएएस योजना चर्चे में थी। इसके अलावा यदि आप रिलेट करोगे तो <clears throat> वन स्कूल वन आईएएस योजना और फ्री में इंटरनेट की सुविधा देने वाला पहला राज्य केरल है। उत्तर प्रदेश की यदि मैं बात करूं तो पेपरलेस बजट पेश करने वाला पहला राज्य उत्तर प्रदेश है। ई कैबिनेट और ई परिवहन नीति लागू करने वाला पहला राज्य हिमाचल प्रदेश है, जबकि ई विधानसभा वाला पहला राज्य कौन हो जाएगा? नागालैंड हो जाएगा। अगला प्रश्न है, हाल ही में किस केंद्रीय मंत्री ने ग्यारहवीं कृषि जनगणना की शुरुआत की है? तो अभी हाल ही में जो केंद्रीय कृषि मंत्री हैं नरेंद्र सिंह तोमर, इन्होंने ग्यारहवीं कृषि जनगणना की शुरुआत की है। ऐसा पहली बार होगा जब स्मार्टफोन और टैबलेट पर कृषि जनगणना का डेटा संग्रह किया जाएगा, यानी कि पूरी तरह से डिजिटल आप कह सकते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ से आप लोगों को ये याद रखना है कि हर पांच साल में कृषि जनगणना होती है, ठीक है। और इंपॉर्टेंट चीज मैं आप लोगों को बता देती हूँ, गिरिराज सिंह है कौन? ये हमारे प्रेजेंट टाइम में ग्रामीण विकास और पंचायती राज मंत्री हैं।
और देखो जैसे कि यहाँ कृषि जनगणना की बात की जा रही है, वैसे आप रिलेट करो टाइगर सर्वे, ये एग्जाम में पूछा गया प्रश्न है, टाइगर सर्वे कितने साल में होता है? तो हर चार साल में होता है। 2006 में हुआ, 10 में हुआ, 14 में हुआ, अभी रिसेंटली 2018 में हुआ। तो ये चौथी टाइगर सर्वे रिपोर्ट थी जिसमें भारत में टाइगरों की संख्या 2967 बताई गई है। ठीक है, एक एग्जाम में पूछा गया प्रश्न है कि पशुधन जनगणना, पशुधन गणना ये कितने सालों में होती है? उसको याद रखना पांच सालों में होती है। 1919 से 1920 के बीच इसकी शुरुआत हुई थी। इस हिसाब से पूछा जाए कितनी पशु जनगणना हो चुकी है, 20 हो चुकी है। पशुपालन डेयरी मंत्रालय के द्वारा रिलीज की जाती है। तो कृषि जनगणना पांच साल में होती है, टाइगर सर्वे चार साल में और पशुधन जनगणना पांच साल में। ठीक है, नरेंद्र मोदी हमारे प्राइम मिनिस्टर हैं और नीति आयोग के अध्यक्ष भी हैं। नितिन जयराम गडकरी जी प्रेजेंट टाइम में जहाज रानी और सड़क परिवहन मंत्री हैं। नागपुर इनका कॉन्स्टिट्यूंसी नहीं कि निर्वाचन क्षेत्र हो जाएगा। मुरैना मध्य प्रदेश किसका कॉन्स्टिट्यूंसी है? निर्वाचन क्षेत्र नरेंद्र सिंह तोमर का। अल नज़ाह फोर्थ एडिशन है इसका, जो कि भारत और अभी हाल ही में ओमान के बीच होने जा रहा है। एक से तेरह अगस्त तक इसका जो आयोजन है ये होना है और कहाँ होना है? राजस्थान में। तो अभी हमने यूएई डिस्कस किया था, इसके जस्ट नीचे ओमान की लोकेशन आप देख सकते हैं। मस्कट इसकी कैपिटल हो जाएगी, ओमानी रियल इसकी करेंसी हो जाएगी। ठीक है, नसीम अल बहर एक्सरसाइज भी आप रिलेट कर सकते हो, जो कि भारत और ओमान के बीच होने वाली एक्सरसाइज है। चीन के साथ भारत की हैंड इन हैंड एक्सरसाइज है। नेपाल के साथ भारत की सूर्य किरण एक्सरसाइज है और ब्रिटेन के साथ एक अजय वॉरियर आप रिलेट कर सकते हो। अजय वॉरियर के अलावा यदि आप रिलेट करोगे तो एक कोंकण एक्सरसाइज है जो कि आयोजित की जाती है। मैंने कल आप लोगों से पूछा था ई अमृत मोबाइल ऐप किसने लॉन्च किया, तो ई अमृत पोर्टल प्लस ऐप दोनों ही नीति आयोग लॉन्च किया है। पोर्टल पहले लॉन्च कर दिया था। अगला प्रश्न है, चवालीसवां अंतर्राष्ट्रीय शतरंज ओलंपियाड की मेजबानी कौन सा शहर कर रहा है? आंसर इसका कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। ठीक है, सबको आंसर देना है, कमेंट सभी के रीड करती हूँ मैं। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ। Thank you so much.